बच्चों, आज हम पढ़ेंगे निति, जिसके रचयिता कवि बिहारी जी हैं। इससे पहले मैं भक्ति का एक वीडियो बना चुका हूं, जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक मैं दे दूंगा, आप वहां से देख लीजिएगा। साथ ही साथ आप चाहें तो हमारे इस चैनल पर प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, जहां आपको कक्षा 10 हिंदी की संपूर्ण वीडियो उपलब्ध हो जाएगी। तो चलिए प्रारंभ करते हैं निति। तो सबसे पहले आप संदर्भ जान लीजिए कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के काव्य खंड से निति नामक शीर्षक से लिया गया है और इसके रचयिता कवि बिहारी जी हैं। ये आपका संदर्भ हो गया। अब प्रसंग जान लीजिए कि इस दोहे में बिहारी लाल जी ने एक ही राज्य में दो राजाओं के शासन से उत्पन्न कष्टों का वर्णन किया है। व्याख्या देखिए। दुसह, दुसह अर्थात असहनीय, दुराज दोहरे शासन वाले राज्य, दो राजाओं वाला राज्य, प्रजानु को प्रजा की क्यों न बढ़े, दुख का मतलब दुख, दंदु का मतलब संघर्ष। बिहारी जी कहते हैं दुसह दुराज, दोहरे शासन वाले राज्य में प्रजानु को प्रजा की क्यों न बढ़े दुख दंदु, दुख और संघर्ष क्यों न बढ़े, अर्थात बढ़ जाती है। बिहारी जी कहते हैं कि दोहरे शासन वाले राज्य में प्रजा की दुख और संघर्ष बढ़ जाती है। अधिक अंधेरो जग करत मिली मावस रविचंदु। जिस प्रकार मिली मावस, मावस का मतलब अमावस्या में, रवि का मतलब सूर्य, चंदू का मतलब चंद्रमा। जिस प्रकार अमावस्या में सूर्य और चंद्रमा मिलकर अधिक अंधेरो जग करत, संसार में अधिक अंधेरा कर देते हैं। अर्थात एक बार आप पुनः समझ लीजिए कि बिहारी जी कहते हैं दोहरे शासन वाले राज्य में प्रजा की दुख और संघर्ष इस प्रकार बढ़ जाती है जैसे अमावस्या में सूर्य और चंद्रमा जब एक ही राशि पे आ जाते हैं तो ग्रहण लगता है और दोनों मिलकर संसार में अधिक अंधेरा कर देते हैं। अब नेक्स्ट देखिए, इस दोहे में बिहारी जी ने इस सत्य का उजागर किया है कि दुष्ट व्यक्ति की संसार में बहुत ही आदर होती है। ये आपका प्रसंग हो गया। व्याख्या देखिए। बसे बुराई जासु तन, बसे का मतलब वसना, बुराई का मतलब बुराई, जासु मतलब जिसके, तन का मतलब शरीर। बिहारी जी कहते हैं बसे बुराई जासु तन, जिसके शरीर में बुराई का वास होता है, ताही को सन्मानु, संसार में उसी की, ताही को अर्थात उसी की सम्मानु प्रतिष्ठा होती है, सम्मान होती है। बिहारी जी कहते हैं जिसके शरीर में बुराइयों का वास होता है संसार में उसी की प्रतिष्ठा होती है।
भले भलों कही छोड़िए, भले लोगों को भला कहकर लोग छोड़ देते हैं। खोटे ग्रह जापु दानो, जैसे भले ग्रहों को लोग भला कहकर छोड़ देते हैं, किंतु खोटे ग्रहों को उससे डरकर, उससे भयभीत होकर उसकी पूजा करते हैं। नेक्स्ट देखिए बच्चों, इस दोहे में बिहारी लाल जी ने बताया है कि मनुष्य जितना विनम्र होकर चलता है उसकी उन्नति उतनी ही अधिक होती है। देखिए, नर की, नर मतलब मनुष्य, अरु और नल का मतलब नल, नीर का मतलब जल की, यानी नल, नल नीर की, नल के जल की। बिहारी जी कहते हैं कि नर की अरु नल नीर की, मनुष्य की और नल के जल की गति स्थिति एको करी जोई, एक जैसी होती है। जैतो नीचे हवे चले, नल जितना नीचे होता है तेतो ऊंचे हुई, उसका पानी उतना ही ऊपर उठता है। उसी तरह मनुष्य जितना विनम्र होकर चलता है उसकी उन्नति भी उतनी अधिक होती है। आइए नेक्स्ट देखते हैं। इस दोहे में बिहारी लाल जी ने धन के बढ़ने से मन पर पड़ने वाले प्रभाव का वर्णन किया है। आइए व्याख्या देखते हैं कि बढ़त बढ़त अर्थात बढ़ने से संपत्ति मतलब धन, सलील का मतलब जल, संपत्ति सलीलु धन रूपी जल के बढ़त बढ़त बढ़ने से मन सरोजु, सरोज का मतलब कमल, मन रूपी कमल बढ़ी जाई, बढ़ जाती है। बिहारी जी कहते हैं कि धन रूपी जल के बढ़ने से मन रूपी कमल बढ़ जाती है। घटत घटत किंतु जब धन रूपी जल घटने लगती है सो ना फिर घटे तो मन रूपी कमल नहीं घटती, बरु बल्कि समूल जड़ सहित कुम्हलाई मुरझा जाती है। एक बार पुनः समझ लीजिए, बिहारी जी कहते हैं कि धन रूपी जल के बढ़ने से मन रूपी कमल बढ़ जाती है, किंतु जब धन रूपी जल घटने लगती है तो मन रूपी कमल नहीं घटती बल्कि जड़ सहित मुरझा जाती है। अर्थात धन से बढ़ा हुआ मन धन के कम होने पर कम नहीं होता, वरन भ्रष्ट हो जाता है। आगे देखिए बच्चों, इस दोहे में कवि ने बताया है कि कभी मित्रता के बीच हमें धन संपत्ति को नहीं लाना चाहिए। ऐसा करने से मित्रता कम हो जाती है, मित्रता में उतना स्नेह नहीं रह जाता। आइए देखते हैं।
जो चाहत, बिहारी जी कहते हैं यदि आप चाहते हैं चटक, चटक मतलब चमकीलापन, न घटे नहीं घटे, मैलो मलिन होई होना न नहीं मित अर्थात मित्रा। बिहारी जी कहते हैं यदि आप चाहते हैं कि मित्रता की चमक न घटे और मित्रता मैलो होई न मित और मित्रता मलिन न हो, तो नेह चिकनो चित, नेह मतलब प्रेम, चिकने मतलब चिकना, चित्त मतलब मन, तो प्रेम से चिकने चित्त में रज राजसु रजोगुण रूपी धूल का न छुआइए, स्पर्श मत कराइए। आगे देखिए बच्चों, इस दोहे में बिहारी लाल जी ने बताया है कि यदि बुरा व्यक्ति अपने बुराई को त्याग भी देता है तो भी लोग उससे डरते रहते हैं। देखिए, बुरो बुराई जो तजे, बिहारी जी कहते हैं बुरो बुराई, यदि बुरा व्यक्ति अपने बुराइयों को तजे त्याग दे तो चितु तो भी लोगों के मन में डरातो, उससे डर बना रहता है। जयो जैसे निकलंको निष्कलंक मयंकु चंद्रमा को लखी देखकर, जैसे निष्कलंक चंद्रमा को देखकर गने लोग उत्पातु, लोग किसी भयंकर आपदा की आशंका करते हैं। एक बार पुनः समझ लीजिए, बिहारी जी कहते हैं कि यदि बुरा व्यक्ति अपने बुराइयों को त्याग भी दे तो भी लोगों के मन में उसके प्रति डर बना रहता है, जैसे निष्कलंक चंद्रमा को देखकर लोग किसी आपदा की आशंका करते हैं, किसी अनिष्ट की आशंका करते हैं। आगे देखिए बच्चों, इस दोहे में बिहारी लाल जी ने अन्योक्ति के माध्यम से अपने आश्रयदाता राजा जयसिंह को सचेत किया है। व्याख्या देखिए, बाजी मतलब बाज, पराए पानी, पराए मतलब दूसरे, पानी मतलब हाथ, दूसरों के हाथ में अर्थात दूसरों के वश में होकर, विहंग विचारी स्वतंत्र विचरण करने वाले, पक्षिन तू पक्षिन न मारी, पक्षियों को मत मारो। बिहारी जी कहते हैं हे बाज पक्षी, तुम दूसरों के वश में होकर स्वतंत्र विचरण करने वाले पक्षियों को मत मारो। स्वार्थु सुकृतु न श्रमो वृथा, न तो इसमें तुम्हारा कोई स्वार्थ है न ही तुम्हारा कोई लाभ है, श्रम वृथा, तुम्हारा यह परिश्रम व्यर्थ है। एक बार पुनः समझ लीजिए, बिहारी जी कहते हैं हे बाज पक्षी, तुम दूसरों के वश में होकर स्वतंत्र विचरण करने वाले पक्षियों को मत मारो, न तो इसमें तुम्हारा कोई स्वार्थ है न तुम्हारा कोई लाभ है, तुम्हारा यह परिश्रम व्यर्थ है। दोस्तों, यदि वीडियो पसंद आई होगी तो हमारे चैनल को ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।